हेलो एवरीवन वेलकम और वेलकम बैक तो मैं चैनल यूव बीटी सोलुशन्स मैं हूँ आश्रू आज की वीडियो में मैं आप लोगे शेयर करने वाली हूँ इस मेकप लोग यह मैंने स्पेशली क्रियेट किया है ब्राइड मेड्स के लिए आप वेडिंग गेस्ट मेकप ल कर सकते हों मैंने यहाँ पर मेकप करके दिखाया है सो अगर आपको यह लुक अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सबस्क्राइब कर देना एंड चली यह देखते हैं देट इस लुक को मैंने कैसे क्रिएट किया है सो सबसे पहले मैंने यहां प अपने पूरे फेस पेपने हैं पे लेके लेके and after that मैने यहां पे यूस की पुराइब के सब्सक्रा पिरेफित रिये करेम में अच्छी है तो इसके बाद मैने यहां पर प्राम के लिए यूस किया है यह ब्लू हावन का प्राइमर, सिलिकन बेस प्राइमर है ये इसको मैंने अपने T-Zone पे specially apply किया है अच्छे से आपको प्राइमर को massage नहीं करना होता आपको प्राइमर की जिस्टिक लेयर अपके फेस पे लगानी होती है जिस तरह से मैंने प्राइमर अप्लाई कर लिया है after that थोड़ से फेडिंगेस लुक है थोड़ से ग्लोई ड्यूई तो लगना चाहिए इसलिए मैंने यहां पे यूज़ किया है ये स्विस प्यूटिका पॉल इल्यूमिनेटर मेक बेस ये पिंक टोन में है तो मैंने इसको थोड़ा से लेके जैसा कि मैं आपको दिखाया अपने बैक उफ ते हांड पे लेके अपने फेस के हाई पॉइंट्स पर प्लाई किया है जहां जहां हम हाई लैटर अप्लाई करते हैं वहां पे after that में पास ये शूगर का फाउंडेशन है सब्सक्राइज पॉइंटिक पासड़ जटकेशन तो यहां पर इसका जो शेड है वो की डार्क है मेरे पास मैंने क्या किया इसको अपनी फाउंडेशन की नेचे एस लेयर एक लेयर तरह मैंईस को लगा लिया as a corrector ya concealer आप इसको बोह सकते हो थोड़ी तिक है foundation यह और इसने मेरे थोड़ी जो uneven एरिया था इसको correct कर लिया and after that मैंने यहां पर यूज किया है यह Maybelline का Fit Me Foundation so इसको मैंने यूज किया फेस पर लगा है dotted motion पर फेस पर लगा के beauty blender से blend करके and neck पे मैंने foundation के साथ थोड़ा सा moisturizer mix करके apply किया कि नेक हमारी थोड़ी dry होती है so foundation थोड़ा patchy patchy दिखता है हमारी neck पर हम ऐसे ही लगा ले उसको तो उसको बाद मैंने यहां पी Krylon का Supra का ivory shade था है इससे मैंने अपने face को highlight कर लिया blend कर लिया अच्छे से and after that ये makeup revolution का banana powder है इससे under eyes को अच्छे से set किया पूरे face पे apply करा sponge की help से powder को and after that एक big fluffy powder brush लेके excess चितना भी powder था मेरे face पे उसको remove कर दिया आपको बहुत दीरे-दीरे brush को चलाना है ताकि आपका base खराब ना हो ठीक है इसके बाद हम यहां पर बढ़ता आई makeup की तरफ तो eye makeup के लिए मैं यह वाल eyeshadow palette यूज करूं का बीपरफेक्ट carnival eyeshadow palette इसमें से मैंने यह जो मैंने तीन shades आपको दिखाया था औरेंज रेड औरेंज और औरेंज रेड शेड इंदीरों को मैं यहां पर यूज करूंगा eye makeup करने के लिए आप देख सकते हूं जैसे हम cut crease करते हैं यह वाल eye makeup कर बहुत जादा trend में है तो अभी आपने देखा मैंने छोटा blending brush लेके crease line पे अपनी one third inner crease line पे blend करा उस color को after that मैंने उसको orange के लगे साथ blend करा ताकि थोड़ा सा gradient effect आए और जहां पर हम liner लगाते हैं वहां पर मैंने same पहले red को blend करा और अफर देख मैंने orange को blend करा ताकि यहां पर भी same gradient effect आए उसके बाद मुझे मेरे desired color मिल गया और फिर मैंने यहां पर क्रीज को कट किया है जितना मैंने यह उपर वाला shadow लगाया है उतने ही जगह पर मैं यह क्रीज कट करूंगी अपनी concealer लिया है मैंने same ivory shade Supra का Krylon Supra का तो इस तरह के flat concealer brush में लेके मैंने कट कर दिया है अपने क्रीज को आप देख सकते हो काफी टाइम मुझे लग गया था इसको कट करने के लिए दूसरों पर तो बहुत easily हो जाते हैं इस तरह की मेकप बट खुद पे थोड़ा मुझील आती है मुझे भी मुझील इनर वाला कलर था लाइनर की जगह वाला कलर वहां मैं दुबारा से रेड कलर को इंटेंसिव आई करा फिर इसके साथ मैंने और इंज को भी ब्लेंड किया था कि अच्छे से दोनों ब्लेंड ग्रेडियंट ओंब्रे एफेक्ट आए अफ्टर दैट मैं यहां पे यूज कर लाइट किया और बाकी हम फेस मेकप कर लेते हैं फिर हम आई मेकप की तरफ बढ़ेंगे वापे से आई आई लेश्ट बढ़ेंगे अभी मैंने आप देख से तो यह टेप मैंने यहां पे रिमूव करिया टेप लगाना आपकी इच्छा है अगर आपको लगता है कि आपको लगया लैश कर ली थी सेम कलर को और इंज कलर को मैंने लगया लैश पे ब्लंड किया और आफ्टर अड़ेट मैंने यहां पे शुगर्का पैलेट लिया है तो क्यों प्रिक कर लिया है यह थाप देख थे तो काफी जहादा डिप्रेंस आ जाता है दो पर आप नोटीस कर सेम पालेट से पिक किया है अच्छव से प्लाई और है ब्लुश ब्लश लुख की吗 कह अचिवल से अफोला थे पालre यह फिक्सर यूज किया है Swiss Beauty का eyes को मेंने चुपा दिया था अपने अच के बाद mix is लगाया after that मैं यहां पर है लाग on the तो आपके सिलवर हाइलाइटर यूस करेंगा, अगर सिलंड पर पर ह्यासि आप सिलवर हाइलाइटर तो तो इसके बार मैं यहाइब्रोड करने और बहुत पतला सा लाइनर देया है and liner के लिए मैंने यहाँ पर यूज किया है यह Maybelline का liner liquid liner and after that मैं यहाँ पर lipstick के लिए यूज करीए यह Just Herbs की mini lipstick मैं से 13 number shade है 13 number shade यह एक brown nude lipstick है तो उसको मैंने यहाँ पर apply किया after that मैंने यहाँ पर lashes लगा ली है यह eye magic की lashes है तो इनको मैंने लगाया अच्छे से pack का lash glue मैंने यहाँ पर use किया था after that मैं mascara करे हूँ lower lash पर अच्छे से mascara लगा लेना है mascara से कापे ज़ादा difference आ जाता है आपकी eyes खुली-खुली and सुन्दर लगती आपके lashes तो इसके बाद यह मेरा final look है मैंने यहाँ पर saadi wear की है यह जो जूल्री मैंने यहाँ पर wear की है यह मैंने मीशो से खरीदी थी बहुत affordable है 128," 156,ी है शाहिद यह तो यह जूल्री मैंने यहाँ पर wear कर ली hair do आप अपने हिसाब से देख सकते हूं मैंने तो यहाँ पर open hair रखे हैं इसके बाद यह मेरा final look है तो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, share and subscribe कर देना चैनल को मिलते हैं next video में, till then take a bye bye